नमस्कार, जय जोहार। का हाल है मैं आज मैं आपको हाल दिखाने के लिए पहुंचा हूं आरंग क्षेत्र में किसानों के बीच में। दरअसल किसान इन दिनों रेलवे की मनमानी से बेहद परेशान है। किसानों का कहना है कि रेलवे अपने निर्माण कार्य के दौरान जो मुख्य नहर है, महानदी मुख्य नहर, उस पर बांध बना दिया है, जिससे अब नहर का पानी खेतों में जा पहुंचा है और खेतों में पानी भरने से फसल जो है वो बर्बाद हो रहा है और तकरीबन तीन सौ से भी ज़्यादा एकड़ के फसल बर्बादी के कगार पर है। ऐसे आठ गांव प्रभावित है। मैं आपको वहीं से सीधे किसानों से रूबरू करवाऊंगा और बताऊंगा उनका हाल क्या है। पहले वो तस्वीर देखिए जहां पे रेलवे का निर्माण कार्य चल रहा है। ये तस्वीर आप देख रहे हैं आरंग के लखौली इलाके से। यहाँ पे रेलवे का निर्माण चल रहा है और ये वो नहर है, मुख्य नहर है, जिससे कि ये आसपास का इलाका सिंचित होता है। इसे ही बांध दिया गया है। किसानों का कहना है कि जब इसे बांधा जा रहा था तब किसानों से कोई बातचीत नहीं की गई और अक्सर जब निर्माण कार्य चलता है तब किसानों से बातचीत होती है, राय ली जाती है कि कहीं उन्हें परेशानी तो नहीं हो रही है। ये तमाम किसान इस वक्त यहाँ पे मौजूद हैं और उनसे बातचीत करते हैं कि फिलहाल अभी इस इलाके के किसानों का हाल क्या है। क्योंकि धान खरीदी की शुरुआत होने वाली है और उससे पहले एक बड़ी मुसीबत,
धान खरीदी की शुरुआत के पहले जब हमारे पास धान ही बचे तब तो हम बेच पाएंगे महोदय। अविवेकपूर्ण निर्णय से जो शासन प्रशासन और अधिकारीगण यहाँ पर हैं या सरकार जो है उनके नुमाइंदे हैं, उनको चाहिए कि पहले किसानों का कार्य को ध्यान में रखते हुए इसको निर्माण कार्य को अगर कहीं दस बारह दिन और रोक दिया होता है ना, तो एक महीना पहले इसको शुरू कर दिया गया है, जबकि खेतों में अभी फसल है, पूरी तरह से पानी इसको बांधने के कारण भर चुका है। और आज दस बारह दिन से पहले से हम लोग उनको आवेदन निवेदन कर रहे हैं, दिए हैं, अभी तक कोई इसका निर्णय नहीं लिया गया है और जिसके कारण आज की स्थिति में फसल जो है पूरी तरह से सड़ चुकी है। और इसका मुआवजा भी हम किसान चाहते हैं, चूँकि गाढ़ी कमाई की है, उसमें पूरे परिवार का भरण पोषण का सवाल है और इस हिसाब से हम लोग आ, किस हिसाब से अपना काम करेंगे, चूँकि लागत इस समय प्राकृतिक आपदा को झेलते हुए पानी की कमी को।
एक तो जो है बेमौसम बारिश भी हुई, उससे भी परेशान, और ऊपर से अब जो है नहर का पानी भी खेतों तक, तो परेशानी तो बढ़ गई है।
जी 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 जी
इस जगह, जिस जगह पे खड़े हैं हम, एक तरीके से ये रपटा तैयार हो गया है नहर पे।
रिसाव अतेक ज़्यादा है कि खेत में पानी बहुत ज़्यादा भर चुके हैं, ओकर से बीमारी भी आ सकत है और आ चुके हैं और काटे में बहुत तकलीफ होते है। तो जस जैसे जैसे धीरे धीरे दिन बढ़त जाते, धान हाँ रनात जाते और ओकर से धान खेत में ही झड़ जाही, किसान के हाथ में कुछ नहीं आए, ना कटाई बनाते ना ओला बाहर निकालत बनाते। येला मात्र बीस से पच्चीस दिन अगर लेट बांध देते तो रेलवे भी काम सफलपूर्वक चलतीस और किसान के काम भी सफलपूर्वक चलतीस। अभी बहुत परेशान हन। हम बात करें नहर विभाग वाला से तो मिले जुले प्रतिक्रिया आवत है, वो रेलवे का काम है, इसका काम है, गोल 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 बात करते थे, जलेबी बरोबर घुमाते, पूरा करपा चोरो बोरो हो गए, बुड़ गए, किसान है ऐसने परेशान हन, ऊपर से भगवानों पानी गिरा दिस, तो एक प्रकार से फसल ला नुकसान है और एकर से किसान ला मुआवजा मिलना चाहिए, मुआवजा के एक पैमाना बनाना चाहिए, जेकर किसान के फसल नुकसान होए बिल्कुल वो किसान ला मुआवजा मिलना चाहिए।
पारस जी, आप तो किसान नेता हैं, जाहिर तौर पर कोई चीज़ें होती होगी तो आपसे भी बातचीत होती, लेकिन इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी थी क्या रेलवे ने कि हम इस तरह से निर्माण कार्य करने जा रहे हैं, हो सकता है किसानों की तकलीफ हो जाए तो पहले व्यवस्था कर ली जाए या फिर बाद में निर्माण कार्य शुरू किया जाए फसल कटने के बाद?
निश्चित ही ये रेलवे की लापरवाही है। किसानों को अवगत कराने के बावजूद भी जानबूझकर इस साल पहले ही बांध, पिछले साल भी चला था किंतु पिछले साल कटाई होने के बाद बांध बनाया था और इस साल पहले ही ये बांध बना दिया है, जिससे किसानों को काफ़ी नुकसान हो रहा है। या तो इसको फोड़ के पानी निकाले या तो वो मुआवजा देने के लिए तैयार रहे। उसको आज एक घंटा के अंदर निर्णय करना होगा, अन्यथा हम किसान तय कर चुके हैं कल हम इसको जे सी बी मशीन से तोड़ेंगे और किसानों की फसल बचाएंगे।
तो हम लोग अभी अब किसानों का फसल देखने चलते हैं, वहाँ पे तो हाल बुरा होगा,
बहुत ज़्यादा स्थिति खराब है। आप हमारे साथ खेत चलाओ और माड़ी से नीचे घुटना से ऊपर पानी भरे भरे है, वो मैं छपाक छपाक आराम से लोग लइका मन नहा भी सकते हैं। वह हाल है खेत के, बहुत खराब स्थिति है।
तो चलिए अब चलते हैं खेत में और देखते हैं कि भाई वहाँ पे फसल का क्या हाल है और किसान जो है उस फसल के हाल से कितने बेहाल हैं। तो मैं दिखा रहा हूँ दरअसल आरंग इलाके में किसानों का हाल क्या है, क्यों किसान बेहाल है। आप तस्वीर देखिए और अंदाज़ा लगाइए कि फसल कटाई का वक्त है, फसल ज़्यादातर हिस्सों में काट भी लिया गया है। जिस खेत में मैं मौजूद हूँ यहाँ भी फसल कटाई हो चुकी है, लेकिन फसल कटाई तो हो गई थी लेकिन उसे ले जाना बाकी था और उसी दौरान नहर का जो पानी है वो पूरी तरह से खेतों में घुस गया है और जिसके चलते अब फसल को काफ़ी नुकसान होगा, क्योंकि आ, ये एक तरीके से सड़ने की स्थिति में आ जाएगा। ये सिर्फ एक एकड़ का मसला नहीं है, ऐसे आसपास के सैकड़ों एकड़ जो है फसल बर्बाद होने के कगार पे है, जहाँ पे पानी भरा हुआ है। और मैं अभी एक किसान के खेत में हूं जिनका नाम क्या है आपका?
अहिल दास टंडन।
अहिल दास टंडन का ये खेत है। तो आप कितने एकड़ में खेती करते हैं और अभी सभी खेतों में पानी भर गया आपका?
हाँ, बारह एकड़ में भर चुका है और आठ एकड़ बस सही है।
बारह एकड़ में पूरा पानी भर गया है।
हाँ, पानी भर चुका है।
तो ये पानी भरा कैसे?
अभी नहर के सीपेज से भरा है।
नहर के सीपेज से। तो अभी आप क्या उम्मीद कर रहे हैं, बारह एकड़ में पूरा फसल बर्बाद हो जाएगी या कुछ बचेगा? और कोई मदद आपको कहीं से कोई बातचीत हुई है, आपने किसी अधिकारियों से बातचीत की है, किन्हीं अधिकारियों से?
नहीं नहीं किया हूँ मैं तो किसी अधिकारी से बात नहीं किया हूँ। अब राह देख रहे थे, हाँ खोल देगा खोल देगा करके, वो तो खुल ही नहीं रहा है। अब ऐसे तैसे करके वो तो सड़ने का गार में पहुँच चुका है।
तो इसी तरीके से पूरा खेतों में पानी भरा हुआ है
हाँ, पूरा खेतों में पानी भरा है, बारह एकड़ में पूरा टोटल भरा है मेरा।
बारह एकड़ में। तो ये अहिल दास टंडन बता रहे हैं अपने खेतों का हाल, अपना हाल, यानी कि सबका हाल बेहाल है। पारस जी आइए, हमें अभी और भी आपको खेतों में लेके चलेंगे और दिखाएंगे कि दरअसल उनका हाल क्या है। ये मैं देख रहा हूँ ये आसपास के सभी गाँवों में इसी तरह का हाल होगा।
हाँ हाँ, आठ से नौ गांव में इसी तरह का हाल है और इससे भी बदतर स्थिति में आप पाएंगे। धान के ऊपर एक फीट ऊपर पानी भरा हुआ है और तीन दिन में धान तो अंकुरित हो जाता है, पाँच दिन के बाद सड़ना चालू हो जाता है। वही स्थिति है और किसानों की बहुत बुरी स्थिति है। और शासन प्रशासन को चाहिए कि तत्काल इसका निराकरण करे और किसानों को राहत पहुंचाए।
अच्छा, तो कोई अभी अधिकारी यहाँ पे आए हैं, चूंकि मसला तो पहुँच गया होगा, उनकी जानकारी में तो होगी कोई बातचीत।
जब से मीडिया में बात आया है, समाचार पत्रों में और आपके चैनलों के माध्यम से, तभी जो शासन प्रशासन है थोड़ा एक्टिव हुआ है। आज चर्चा के लिए बुला रहे हैं और निश्चित रूप से हमें उम्मीद है कि चर्चा से समाधान निकलेगा।
फिलहाल हाल बेहाल है।
बहुत ही बेहाल है, बदतर स्थिति है किसानों की।
तो फसल जहाँ पे कटाई है हुई है वहाँ पे तो पानी भरा ही हुआ है। जो खेत जहाँ पे फसल अभी नहीं कटी वहाँ भी जो है एक फुट से ऊपर तक का पानी भरा है। मैं ले चलता हूँ आपको वहाँ पे और दिखाता हूँ हाल का है। तो नहर में पानी ज़्यादा होने से खेतों में पानी भर गया है और उससे प्रभावित किसानों का हाल मैं आपको दिखा रहा हूँ। तस्वीर आप देखिए, ये तमाम किसान भी खेतों में मौजूद है और उनके साथ मैं भी खेत में मौजूद हूँ, उस जगह पे मौजूद हूँ जहाँ पे पानी भरा हुआ है। आप देखिए और अंदाज़ा लगाइए कि फ़िलहाल इससे अब फसल की क्या स्थिति होगी। फसल पूरी तरह से बर्बाद की स्थिति में है। ऐसे बहुत सारे जो है खेत है जहाँ पे पानी भरा हुआ है और ये किसान साथी इस वक्त मेरे साथ मौजूद हूँ और मैं इस इस जगह पे मौजूद हूँ जहाँ पे एक खेत ऐसा भी है जो पूरी तरह से बर्बाद हो गया है। ये आप ये देखिए, ये पारस जी अपने हाथों में जो धान की बालियाँ लेके आए हैं ये पूरी तरह से एक तरीके से ख़राब हो गया है। ये बदबू भी आ रहा है जैसा कि बता रहे हैं पारस जी। भाई ये बता कि जन है ये पूरा खेत एकदम मतलब लुआई नहीं है कोकन।
नहीं लुआए ना, ये लुए के लायक नहीं, ना खाए के लायक ना घर लेके के लायक नहीं है।
हाँ,
एमा हमन एकदम प्रस्त हो गए हैं ना। छोटे मोर छोटे छोटे बाल बच्चा है न, मैं अपना ये पूरा लगा करके रेघा में बोए रहे हूँ, जेकर से मोर तीन मतलब डेढ़ से दो लाख रुपया मोर नुकसान हो गए है। रेघा करके कर्जा करके यह करे जो भी करे रहे हैं देख किसानी करे रहे हैं।
तो ये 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 लुएच नहीं पाते हैं, वो पानी भर गए।
हाँ पानी भर गए अब पूरा सड़ गया ना, ना लू सका अब ना एक ले घर ले सका।
ये गरवा खा खाई कि नहीं खाई?
एला गरवा खाए खा नहीं है नहीं है।
हैं? खाए की स्थिति में वो नहीं है, हैं?
हाँ हाँ।
तो हाल सबके बेहाल है। एती आप भैया बता गते हैं, ये गांव में रहते हैं।
ये मेरा ही खेत है ये।
अच्छा, आपे के खेत एती आओ। हाँ।
तो इसमें पूरा नुकसान हो चुका है, आप समक्ष देख रहे हैं।
हाँ।
तो मैं कर्ज करके इस खेती किया हूँ, मेरे बाल बच्चा किसमें पालूँ?
तो ये कते के एकड़ आपके एती आओ, थोड़ा नजदीक आओ, कते के एकड़ बर्बाद हुए?
मोर तो वैसे आठ दस एकड़ बर्बाद हो चुके हैं और है ना।
अच्छा, आठ दस एकड़ बर्बाद हो गए। भैया ये देख, ये पूरा जन है लद्दी हो गए खेत है, तो ये ये देखे मोह गिरने वाला रहा मैं, तो हाल जन है बेहाल है।
बहुत बेहाल हैगा, किसान के कोनो देखैया नहीं है। मरे रोवाल रोवासी नहीं आवत है, खायल खवासी नहीं आवत है। यहाँ माड़ी माड़ी देख ले, धान ह बूड़ गए है। बीस दिन पच्चीस दिन बाद थोड़ा बांध लेती रेलवे वाला, सब वो किसान के काम निकल जाती। थोड़ा से डिसीजन के कारण में सब रेलवे वाला और नहर विभाग के सबके मिली भगत है और ये मन किसान ला नहीं देखे है। और किसान आज पंद्रह बीस दिन से परेशान है, ना लू सकत है ना काट सकत है। एमें निश्चित रूप से फसल क्षतिपूर्ति मुआवजा मिलना चाहिए और ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी और पटवारी से गिरदावरी रिपोर्ट करवा के ओकर मुआवजा राशि देना चाहिए और बाकायदा राजीव गांधी न्याय योजना भी ओमे मिलना चाहिए।
आप कहाँ रहते हैं?
मैं यहीं देवदा में रहता हूँ। हमारा खेत जो है पूरी तरह से मेहनत तन मन धन से लगा के मेहनत किए हैं और उसके बाद ये जब लूने का समय आया तो एकदम पूरा बेकार हो गया है। ना तो इसको जानवर खाएगा, ना हम मंडी ले जाएंगे सकते, कुछ भी नहीं, कोई पूरा मेहनत पानी में फिर गया है। इसके लिए सरकार हमको उचित मुआवजा दे, अपना पटवारी अपने आर ई ओ से जो भी है निरीक्षण करवाए तत्काल, इसको पटवारी प्रतिवेदन जो भी बनाना है, जो भी लिखित तत्काल इसका निराकरण करे, तत्काल इसको सरकार तक पहुंचाए और तत्काल इसका होना चाहिए मुआवजा।
हम्म, कैसे बाबा आए एतिया, कौन गाड़ी था तैं?
ये मांग करते हैं हम।
मैं सोनपैरी रहता हूँ।
सोन पैरी। तो सोन पैरी में सोना धान तो आए रही इसे, लेकिन बड़ा नुकसान हो गया।
ये बहुत नुकसान हो गए, पूरा पानी में भर के ये हो गए है, न लुअत बनते न यह करत बनते, पूरा गरवा।
हाँ, आपको फसल बर्बाद होए।
हाँ, मोरो देवदा खार में है दो तीन एकड़ ते पूरा ये हो गए है, ऐसने बूढ़े है।
हाँ, बुड़ गए हो।
हाँ हाँ,
हैं? कुछ नहीं हासिल हुआ है, कहीं नहीं बने।
अभी हाच नहीं हो तो बूढ़े है, अब ये हो तब पता चली।
हाँ, और पानी निकासी कोनो व्यवस्था?
पानी अतका बार टार बनाए तब होल निकला तब होल बूढ़े छावे।
हाँ,
हाँ,
पानी का आवक ज्यादा है।
तो अधिकारी मन आए नहीं है देखे हुए के बाद?
कहाँ का आए आज नहीं अधिकारी कोनो।
हाँ,
हाँ, वो ठाढ़े रहती ही जगह अतका बड़ मोरी बने है चलत है।
हम्म,
हाँ।
तो भैया ये जो है कितने गांव होंगे जो कि प्रभावित हैं?
ये आठ गांव हैं और आठ गांव के दोनों तरफ की जो फसल है वो पूरी तरह से बर्बाद है। इसके बाद भी ये तो नज़दीक की स्थिति है, आगे भी अगर हम जाते हैं तो उसमें भी खेती के काम को अपन नहीं कर सकते, क्योंकि खेत गीला है, वहाँ लेबर जाने के लिए आनाकानी कर रहे हैं, लागत ज़्यादा लग रहा है अगर निकलवाना चाहें तो। और दूसरी बात तो ये है कि ये धान तो इस तरह से बर्बाद होने के कारण हमको तो चावल मिल जाएगा एक रुपया या दस रुपया में जो भी हो, लेकिन हम जानवरों को कैसे पालेंगे, ये सबसे बड़ी समस्या है, है ना। ये, ये पैरा खा करके अपन गांव के जो जानवर है, पशु है, उसका पालन पोषण करते हैं, लेकिन आज के स्थिति को देखते हुए हमें जानवरों के पालन करने में बहुत दिक्कत है। हम तो चावल कैसे भी करके शासकीय मिले तो उसको खा लेंगे, है ना। उचित मूल्य के दुकान से आप जानवरों को कहाँ से खिलाएंगे, ये सबसे बड़ा प्रश्न है आज के डेट में। और ये जो है जो इनसे संबंधित अधिकारी कर्मचारी है उनकी लापरवाही से ये कार्य हुआ है।
किसानों में नाराजगी है, आक्रोश है और गुस्सा है इस बात को लेकर के कि आखिर रेलवे ने ऐसी लापरवाही, ऐसी मनमानी क्यों की जिससे कि उनका फसल बर्बाद हो गया। ये तमाम किसान जो है अब प्रदर्शन पे उतारू हो गए हैं और मैं उनसे हाल भी जान रहा हूँ। आपका भी फसल नुकसान हुआ है?
हाँ सर, पाँच एकड़ खेती किया हूँ यही रेखा से, पूरा बर्बाद है। मैं एक दाना भी नहीं लू पाऊंगा, ऐसा हालत खराब है। और मेरे छह बच्चा शाम पे कैसा पालूं, शादी करने के लायक हो गया है, तीन लड़की तीन लड़का है, बहुत बुरी हाल है। मजदूरी करके जीना ले दे के खेती बाड़ी किया हूँ, इतना छः महीना पूरा बर्बाद हो गया है।
ये नहर का पानी चला गया है,
नहर के पानी जो रेल, रेलवे पुल वाला जो बांध के रखे उसी के उसी पेच के पानी पूरा बह के बर्बाद हो गया है। हाँ जी,
तो मतलब कुछ भी हासिल नहीं होने वाला,
हासिल नहीं हो रहा साहब, निकाल नहीं पा रहा है, पूरा पानी में इतना डूबा हुआ है, डेढ़ फीट दो फीट पानी में। हाँ जी,
मतलब इतना नुकसान है।
हाँ, बहुत ज़्यादा बुरी हाल है साहब, मैं कुछ नहीं निकाल पाऊँ, एक बीड़ा भी नहीं निकाल पाया हूँ, बर्बाद हो गया साहब, मेरे कुछ नहीं पा पाऊँ, मैं आत्महत्या करने के लिए ऐसा सोच रहा हूँ, मेरी हालत खराब हो गया है मेरा, क्या करूँ नहीं क्या क्या नहीं करूँ, ऐसा हो गया है साहब। मैं कैसा करूँ, सरकार के तरफ से कुछ मुआवजा मिल जाए, अपन जीवन चलाऊँ, अपन बाल बच्चा पालूँ, ऐसा मुझे के इरादा है। अगर सरकार दे देगा तो बहुत खुशी हो जाएगा, मेरा जीवन तो बाल बच्चा पालूँ, ऐसा मेरा नहीं।
नहीं, आप रोइए मत, हम जो है यही दिखाने के लिए आए हैं कि आप
आपको ठीक है साहब, रोने की नहीं है, मैं तो आपको सही है जो अपन परिस्थिति बता रहा हूँ सर, मैं यही समस्या है।
सब पूरे आसपास के सारे गांव प्रभावित हैं।
जी, जितने नहर के किनारे आठ गांव आते हैं, आठ किलोमीटर में ये पानी भरा हुआ है। तो इससे किसान पूरा अपना लागत, पूरा मेहनत सब लगा चुका है। अंत में सिर्फ उसका कटाई का काम बाकी था, जिस समय नहर वालों ने और ये रेलवे वालों ने बांध के नुकसान किया है किसानों का, ये क्षमा योग्य नहीं है और इनके इसके लिए उनको मुआवजा देना ही होगा।
अन्यथा हम रेल रोकने और उसको फोड़ने जैसी सारी कृत्य करेंगे, क्योंकि कोई व्यक्ति को यदि कोई मारता है तो कानून हाथ में लेने का अधिकार है। यह हमारे जीवन और मरण और हमारे परिवार का सवाल है। फसल को इस तरीके से बर्बाद किया गया है, ये हम क्षमा नहीं करेंगे। और सरकार से हम पहले प्यार से निवेदन करते हैं कि तत्काल नहर को खोले और जो फसल नुकसान हुआ है उसका मुआयना करके मुआवजा पचास हजार प्रति एकड़ दे, अन्यथा आगे उग्र कार्यवाही करने के लिए हम बाध्य होंगे।
मतलब एक प्रतिशत भी उत्पादन का लाभ नहीं मिलेगा।
देखिए सर, सौ में यदि एक रुपये आपको दे दिया जाता है तो उसका कोई मतलब नहीं है। एक से दस प्रतिशत भी हो जाए तो नब्बे प्रतिशत का नुकसान किसान वहां नहीं कर पाएगा। कैसे चलाएगा बताइए? सौ रुपये का किसी की तनख्वाह है, आप उसको एक रुपये दे देंगे या सौ रुपये की जगह उसको दस रुपये देंगे तो क्या उसका गुजारा चल जाएगा? खैर वो एक दिन का मामला होता है, ये फसल होता है वो पूरे बारह महीने के लिए होता है किसान का।
क्या भाई ठीक है?
सात एकड़ खेत बोए हैं, सात एकड़ में पूरा पानी में डूबे है, दो तीन एकड़ हाथ कटिंग हो गए और पानी ऐसे जैसे ही सुखरी से लुआए हैं, एक दिन में पूरा पानी आ गए।
हाँ।
पानी आए के बाद पूरा देखता हूँ करपा बांधल जाऊँगे, पूरा पानी में डूबे खेत है। अब वो धान ला लुआ तो पानी डाला, बड़ा समस्या। धान में अंकुर आ गए है और करपा पैरा सर के जानवर के लिए भी है और वो धान ला बेच भी नहीं सको, न ला नहीं सकत हूँ। ओकर लिए मुआवजा चाहे सरकार तुरंत दे हमन ला, या तो उग्र आंदोलन करबो हमन रेलवे में।
तो रेलवे वाले आप मन के नहीं सुनिस गुहार?
हमार मन के सुनबे नहीं करत किसान मन के, एक दाना नहीं सुनत किसान मन के। और सुनी तो हमार फसल नुकसान हो गए तो मतलब का हो, चल फोड़ दी, जब फोड़े के बाद हम तो फोड़ then कहीं हमार मुआवजा नहीं दी तो मतलब का हो, हमारे लोग रह के कामे जी, हमारे कामे जीवो खा बारह महीना हमारी जिंदगी पूरा चलेगा।
तो बारह महीना के जिंदगी चल गए है। और मैं जन है सब किसान मन से बात करत हूँ, आपको तो यह का हाल है जन?
<clears throat> मोर खेत गंभीर स्थिति है। वो न्यूज वाला गेरिस तृप्ति सोनी करके, वो Chattisgarh News.
हाँ ठीक है, हाँ नहीं ठीक है, मैं आपसे जानना चाहता हूँ जन है, आप बताओ जन है।
तो हाँ, हमार कोती तो मतलब मोर खेत है तभी एको ठे खेत नहीं देखे हूँ मैं।
नहीं मतलब पानी भरे आपके खेत?
हाँ, पूरा गिर गए है और पानी भरे पूरा खेत में, और अतक अभी भी चला था धार खेत में।
पानी निक, निकासी की जगह नहीं।
हाँ, ग्राम सेवक ला बताए के बाद, पटवारी ला बताए के बाद आपका पचास परसेंट नुकसान है लिख दूंगा तो आप पचास परसेंट धान नहीं बेच सकते, सौ परसेंट लिखूंगा तो आप पूरा धान नहीं बेच सकते सोसाइटी में। तो मैंने बोला हमारे धान बीस से पच्चीस कुंटल होता है, आप चौदह अस्सी लेते हैं तो पचास परसेंट नुकसान हुआ है तो हम चौदह अस्सी बेच सकते हैं ना।
चेतावनी और निवेदन भी कर रहे हैं कि अभी मत बांधो सर, पंद्रह बीस दिन पच्चीस दिन बाद बांध लो, आपो काम चले और सब किसान अपन धान ला कटाई करके अपन खलिहान तक पहुंचा चुके हैं। लेकिन एक नहीं सुने हैं, नहर वाला भी ला बार बार फोन के द्वारा अवगत कराए गए हैं, पर
उन्होंने।
नहीं आए,
कोनो नहीं है, इस बस देखते हैं वो तो केंद्र का मामला है, रेलवे का मामला है करके गोलमोल बात करके किसान के दुविधा बढ़ा दिस। किसान हलाकान हन, परेशान हन।
ऐसे वाला पानी वाला बूढ़े वाला मशीन आही ते लुही ते बनही, तो ऐसे कहाँ लुआत बनही, हाथ में लुआबे तब बनही। हैं नहीं है अभी।
अभी लुवाई की स्थिति है नहीं। अच्छा पारस भैया, ये बताइए कि अब क्या स्थिति बनेगी? देखिए अधिकारी आ नहीं रहे हैं, बता रहे हैं जैसे कि आना चाहिए, नहर विभाग के अधिकारियों को देख लेना चाहिए कि भाई उनका नहर अगर तोड़ा गया है तो उनसे अनुमति ली गई होगी रेलवे वालों ने, मतलब तोड़ के बांध दिए हैं तो मतलब वहाँ पे बांधा गया है पुल बनाने के लिए, तो उसकी अनुमति तो ली होंगी ना,
मीडिया के माध्यम से देशवासी भी देख रहे हैं, से बात हुआ है, डी आर एम ने संबंधित विभाग को आदेश कर दिया है कि किसानों का जो पानी भरा है उसको निकाल दें। हम आज भर देख रहे हैं और कल हम उग्र प्रदर्शन के लिए बाध्य होंगे।
बात होंगे। तो कृषि मंत्री रविंद्र चौबे जी को देखना चाहिए, चूंकि जल संसाधन विभाग उनके पास है और उनके विभाग के अधिकारी अगर इतनी बड़ी जो है कोई बात हो गई है, कोई लापरवाही हो गई है, उसके बाद भी अगर इस इलाके में देखने के लिए नहीं पहुंच रहे हैं तो आप समझिए कि स्थिति क्या हो गई। धान खरीदी की शुरुआत एक दिसंबर से होनी है, लेकिन खरीदी की शुरुआत एक दिसंबर से तो हो जाएगी, लेकिन किसान क्या खरीदी केंद्रों में अपना धान ले पाएंगे, ले जा पाएंगे, ये भी एक बड़ा सवाल है। खास तौर पे आरंग इलाके की मैं बात कर रहा हूँ और यहाँ से तमाम जो किसान हैं, ये आसपास के जो आठ गांव के किसान हैं जो कि बुरी तरह से प्रभावित हैं, उनका ये मानना है कि सैकड़ों एकड़ फसल अब बिल्कुल बर्बाद होने की स्थिति में है और वो चाहते हैं कि इसका उचित मुआवजा दे, और मुआवजे का ऐलान नहीं हुआ और पानी जल्द से जल्द यानी कि नहर को जो बांधा गया है उसे नहीं तोड़ा गया तो वो फिर अपने हिसाब से चीज़ों को देखेंगे, यानी कि वो खुद उग्र प्रदर्शन की ओर बढ़ चलेंगे। का हाल है में मैंने दिखाया कि क्या है आरंग लखौली इलाके के किसानों का हाल। आज के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए News twenty four Madhya Pradesh Chhattisgarh. धन्यवाद।